Daily Current News में अभी की खबर है, Prosopagnosia या फेस ब्लाइंडनेस। हालिया शोध के अनुसार मानव में MCTP2 gene में उत्परिवर्तन होने से चेहरे पहचानने की क्षमता गंभीर रूप से क्षीण हो जाती है। इस उत्परिवर्ती जीन से पीड़ित व्यक्ति अपने परिचित लोगों को पहचानने में भ्रमित हो जाते हैं। इस विकार को Prosopagnosia या फेस ब्लाइंडनेस कहते हैं। दुनिया भर की सामान्य आबादी में इसका प्रसार लगभग 1.8 से 2.9% तक है। वहीं MCTP2 gene मनुष्यों में कुछ भी देखकर अनुभव करने के लिए आवश्यक पाया गया पहला जीन है। चलिए अब जानते हैं Prosopagnosia या फेस ब्लाइंडनेस के बारे में। Prosopagnosia ग्रीक भाषा का शब्द है जिसमें प्रोसोपोन का अर्थ है चेहरा और एग्नोसिया का अर्थ है अज्ञानता। यह विजुअल एग्नोसिया का एक रूप है जिसमें रोजमर्रा की चीजों को सिर्फ देखकर पहचानने में असमर्थता या कठिनाई होती है। इससे पीड़ित लोगों में अलग-अलग तरह के लक्षण हो सकते हैं, जिसमें लोगों को पहचानना, उनके चेहरे के भाव को समझना, टीवी या फिल्में देखने में कठिनाई आदि शामिल है। अध्ययन के अनुसार फेस ब्लाइंडनेस का संबंध सामान्य बुद्धि या व्यापक स्मृति से नहीं है। यह आमतौर पर एक आजीवन समस्या होती है। इसके इलाज के लिए कोई विशेष दवा या चिकित्सा उपलब्ध नहीं है। इसका सबसे साधारण प्रकार विकासात्मक Prosopagnosia है, जिसमें बिना मस्तिष्क क्षति के फेस ब्लाइंडनेस होता है। 2006 में जर्मन शोधकर्ता ने एक अध्ययन में इसे अत्यधिक आनुवंशिक पाया। शोधकर्ताओं के अनुसार यह स्थिति एक एकल प्रमुख जीन में दोष के कारण उत्पन्न हो सकती है। अर्थात यदि एक माता-पिता को विकासात्मक Prosopagnosia है तो उनके प्रत्येक बच्चे में इसके मिलने की संभावना 50% होगी। बता दें कि कुछ लोगों में मस्तिष्क में चोट लगने या स्ट्रोक होने के बाद भी Prosopagnosia विकसित हो सकता है। यह अधिग्रहित Prosopagnosia के रूप में प्रचलित है और यह अपेक्षाकृत दुर्लभ है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Prosopagnosia के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मानव में MCTP2 gene में उत्परिवर्तन से Prosopagnosia विकार उत्पन्न होता है। दो, यह विजुअल एग्नोसिया का एक रूप है जिसमें रोजमर्रा की चीजों को सिर्फ देखकर पहचानने में कठिनाई होती है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।